पूजा दा सोलजर वाइप में आप सभी का स्वागत है आज मैं लाई हूँ कि मामी समय की रेस्पी बिल्कुल आसान तरीके से तो इसके लिए हमें चाहिए होता बिल्कुल बारीक वाली समय अगर आपके पास अब लेवल ना हो तो आप पैकिट वाली समय ले सकते हैं या लच्छे वाली इसे बनाने के लिए किन-किन चीजों की जर कर सकते हैं डालडागी कुछ भी आप इस्तेमाल कीजिए दो सो पचास कराम चीनी आप अपने इकॉर्डिंग ड्राइफ फ्रूट ले सकते हैं हमने यह ले लग रखा है छे साथ इलाइची फूपलों थोड़ा सा फूप कलर तड़के के लिए पांच लॉंग और एक आप अप अपने अपने आप इसको हम इडिया में रखेंगे थोड़ी थोड़ी सो में डालेंगे इसे इसमें तोड़ लेंगे हलका ब्राउन हमें करना है समेंगे को बीकुल लाइट ही रखेंगे साधा करे एक खाब दे एक खाब ले एक खाब तो आँखों में है एक चाद के रखिये दले कितने लोटू म्यूडियम यह रखना है गैस को और इतना ही सुनेरा हम भूं लेंगे अब इसमें हम एड कर देंगे एक कब दूद मैंने बॉयल कर लिया है थोड़ा थोड़ा हम डालेंगे इसे मिक्स कर लेंगे गैस को हम बंद कर देंगे और सारा दूद हम इसे में हम एड कर लेंगे गैस को मैंने बंद कर दिया है अब इसकी हम चासनी बना लेते हैं इसको दूद में डालके ऐसे रख देना है दूद को डालने के बाद में थोड़ी सी बुठलियां बन जाते हैं तो इसे हम फूड लेंगे अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी इसे गरम करेंगे लॉग और इलाइची चीनी दो कप पानी डालेंगे एक चला देए लाइची पूरी सद्यां बिता दे बूर कलर अब बॉयन पूरा है अच्छे से बग जाएगा चासनी का हमारे काड़ी हो चुकी है अब मैं इसमें एड कर दूगी तो चासनी को देखने के लिए आप यहां से चासनी का तार लीजिए और यहां पर डालिए तो कुछ चासनी नीचे तुरत गिर जाएगी लाश्ट में जो बूद धीरे धीरे टपकेगा तो समझ जाएए परफेक्ट हो चुका है यह देखिए बिल्कुल आराम से एक एक बूद आ रहा है तो कंप्लीट हो चुकी है वारी चासनी अब मैं इसमें एड कर दोगी अराम से धीरे धीरे गैस को बिल्कुल इंडियम रखेंगे तो थोड़ा थोड़ा एड करके मैं इसमें मिक्स कर दोगी फिर पाउर डाल दोगी मिक्स कर लेना है अब यह हो चुका है हम इसे उतार लेंगे अब रखेंगे रोटी तावा थोड़ा सा गैस को मीडियम ही रखेंगे तावा बस गरम कर लेंगे अब उसके उपर रखेंगे बनाया हुआ जो सेवैया है आप जिस बरतन में बनाते हैं वो बरतन इस तावे के उपर रखना है जिसमें हम रोटी बनाते हैं और एक बार हमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आप इसमें दूद्ध आड़ कर सकते हैं थोड़ा सा डाल के और तावा नीचे रखके रोटी तावा रखके आप इसी के उपर दम लगा सकते हैं अब इसे ढग देंगे अच्छे से कवर कर देंगे ऐसे इसी के साथ हम छोग देंगे ध्यान दखिएगा गैस को बिल्कुल मीडियन ही से वही को मैं देख ली थी पहले ही तो मेरी सरहियां बहुत पतली थी यह पांच मुक में हो चुका था मैं निफियों को बन कर दिया था अब मैं निकाल के आपको दिखाते हूं आप ड्राइफ फूट को फ्राई वी कर सकते हूं मैं दिना फ्राई डाले में जो फूम दालेंगे मीठा अत्रुट इस तरीके से हाथ से ले ले लेंगे ले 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 अटैपिं के लिए ज्यादा अगर हो जाएगा तो बहुत महकाने लगता है साइडो से रख लेंगे हम मारा हमें फिलेट में सादी से में ने ने खाने के लिए अगर आपको मेरी रेजबी अच्छी लगे प्लीस लाइक सेर कमेंट जरूर कीजिएगा नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले और मेरी रेस्पी देखने के लिए थैंके